आज का वीडियो हम एक नए टॉपिक के साथ शुरू करने वाले हैं। हमारा Lesson 3 जो कि है values and data type. मेरे पिछले दो वीडियो में मैंने ऑलरेडी बहुत सारे बेसिक टॉपिक्स पे बात कर लिया है, जैसे Object Oriented Programming concept क्या होता है, प्रोसीड्यूर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग Concept क्या होता है, java बेसिकली क्या है, java हम लोग यूज़ क्यों करते हैं इतना ज़्यादा, उसके क्या-क्या गुण हैं, बहुत सारे बेसिक मुद्दों पे हम ऑलरेडी चर्चा कर चुके हैं हमारे पिछले कई वीडियोस में। अगर आप अभी भी उन वीडियोस को देख नहीं पाए हैं तो मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप सबसे पहले उन वीडियोस को देखें ताकि आपका एक का फाउंडेशन जो है वो बिल्डअप हो जाए, ताकि आपको इन वीडियोस में और आने वाले बाकी वीडियोस में कोई दिक्कत ना हो। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां जाकर के वीडियोस को देख सकते हो। तो आज का मुद्दा हमारा है values and data type. देखें, कोई भी लैंग्वेज जो होता है किसी भी इंसान से बात करने के लिए हो या किसी मशीन से बात करने के लिए, मशीन का मतलब हम बोलना चाहते हैं कंप्यूटर का बात। तो अगर हम बात करते हैं किसी भी इंसान के साथ तो हमें एक लैंग्वेज ज़रूरत पड़ता है। लैंग्वेज बेसिकली एक मीडियम होता है किसी के साथ कम्युनिकेट करने के लिए। हम, आप या नॉर्मल कोई भी लोग एक दूसरे के साथ अपने व्यूज़ शेयर करते हैं, अपने इमोशंस शेयर करते हैं किसी लैंग्वेज के थ्रू, राइट? यानी कि शेयरिंग ऑफ समथिंग, इसके लिए हम एक मीडियम का इस्तेमाल करते हैं और उस मीडियम को हम कहते हैं लैंग्वेज, ऑलराइट। इसलिए हम कह सकते हैं कि लैंग्वेज जो होता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारे थॉट्स और हमारे आइडियाज़ को शेयर करने के लिए एक दूसरे के साथ। java जो है वो कंप्यूटर का लैंग्वेज है। java एक कंप्यूटर लैंग्वेज है बेसिकली देखा जाए तो, जो हमें यानी कि एक यूज़र को इतना कैपेसिटी देता है कि हम उस कंप्यूटर के साथ कम्युनिकेट कर सके। बेसिकली कंप्यूटर जो होता है वो लो लेवल लैंग्वेज को समझता है, ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। लेकिन हमारे लिए एक नॉर्मल यूज़र के लिए लो लेवल लैंग्वेज अंडरस्टैंड करना मुश्किल है। तो इसीलिए हमारे पास एक ऐसा लैंग्वेज है जो हम समझ सकते हैं और फिर बाद में उस लैंग्वेज को कंप्यूटर के अंडरस्टैंडेबल लैंग्वेज में कन्वर्ट कर दिया जाता है, जिससे कंप्यूटर भी अंडरस्टैंड कर लेता है। और वो लैंग्वेज कोई और नहीं, वो लैंग्वेज है java. अब हमारे पास जब बात करते हैं इंग्लिश के लैंग्वेज का सपोज, तो इंग्लिश के लैंग्वेज के जो वर्ड्स बने हैं तो वो कोई कैरेक्टर से मिलकर बना होता है, जैसे अल्फ़ाबेट। अगर हम बात करते हैं हिंदी के लैंग्वेज का तो उसमें भी वर्ण होते हैं, जैसे अ आ क ख पढ़ते हैं हम लोग। वैसे ही अगर हम बात करते हैं java के लैंग्वेज का, तो इसमें भी कुछ कैरेक्टर्स के सेट हैं, कुछ characters set मिलते हैं, मतलब कि कुछ ग्रुप ऑफ कैरेक्टर्स मिलता है मुझे java के प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में। बिल्कुल उसी तरीके से जैसे कि इंग्लिश में अल्फ़ाबेट्स होते हैं, वैसे ही java में कुछ ग्रुप ऑफ कैरेक्टर्स पाए जाते हैं। उन ग्रुप ऑफ कैरेक्टर्स को हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि अगर हमें ये topic values and data type को डेप्थ में study करना है तो आज का ये इंट्रोडक्टरी वीडियो आपको देखना जरूरी है, जिसमें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं characters set के बारे में। तो हमारा आज का यही इंट्रोडक्शन वीडियो है जिसमें हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं कैरेक्टर सेट्स के बारे में। तो बेसिकली characters सेट्स होता क्या है, इस पे बात कर लेते हैं। तो Java uh, uses character set similar to alphabet of general languages. The character set used in Java as shown below. तो हमने तो ऑलरेडी इसके बारे में डिस्कस कर लिया कि हमारे पास कुछ कैरेक्टर के सेट होते हैं जो कि बिल्कुल अल्फ़ाबेट के जैसे होते हैं, जो कि जनरल हम लोग लैंग्वेज में इस्तेमाल करते हैं। तो उन कैरेक्टर सेट्स को हम लोग सबसे पहले देख लेते हैं। सबसे पहला कैरेक्टर सेट जो हमारे पास अवेलेबल है दैट इज लेटर। लेटर्स का इस्तेमाल हम लोग करते हैं java के प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में। और कौन से कैरेक्टर्स का यूज़ किया जाता है तो देखें, डिजिट्स का यूज़ होता है और ऑपरेटर्स का यूज़ होता है और डेलीमीटर्स का यूज़ होता है। डिलीमीटर्स, डिलीमीटर्स क्या होता है ये हम बताएंगे आपको। तो हमारे पास बेसिकली देखा जाए तो चार तरह का कैरेक्टर्स का एक ग्रुप है java में, जिसका इस्तेमाल करके हम कंप्यूटर से इजीली कम्युनिकेट कर पाते हैं। तो सबसे पहले हम लोग शुरू करने वाले हैं लेटर्स के साथ कि आखिर लेटर्स जो कैरेक्टर है हमारे पास, इसमें कौन-कौन से कैरेक्टर प्रेजेंट है, तो देख लिया जाए। कैरेक्टर सेट्स में सबसे पहला है letters. All the letters of English alphabet, that is A to Z capital and A to Z small, can be used in Java language. यानी कि आप java के प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में लेटर्स के तौर पर A to Z कैपिटल में और A to Z स्मॉल में दोनों को यूज कर सकते हो अपने प्रोग्रामिंग लिखने के दौरान। ऑलराइट, दूसरा क्या था हमारे पास? डिजिट्स। डिजिट्स का जहां बात करते हैं तो 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 0 to 9 is known as digit, and after that every digit combined with other digit and form a number. Uh, for example 1 and 0 जब कंबाइन करता है तो 10 बनता है और उसे हम नंबर कहते हैं। एंड सिंगल अगर 0 है तो वो एक डिजिट है। तो डिजिट्स में अगर हम बात करते हैं तो 0 टू 9 का हम इस्तेमाल कर सकते हैं java के प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में। कैसे कैसे करेंगे इसके बारे में हम लोग आगे के वीडियोस में देखेंगे। ऑलराइट, तो नेक्स्ट हमारा है क्या? ऑपरेटर। ऑब्वियस सी बात है। तो ऑपरेटर्स बेसिकली क्लासिफाई कर दिया गया है तीन अलग-अलग कैटेगरीज में। तो उन कैटेगरीज को study कर लिया जाए।
पहले देख लेते हैं, सबसे पहला कैटेगरी जो है वो है अरिथमेटिक ऑपरेटर। अरिथमेटिकल ऑपरेटर क्या होता है? तो देखिए, हम मैथ्स का बहुत ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं इन ऑपरेटर्स के यूज़ करते हुए। मैथ्स में जितने भी ऑपरेशंस हैं उनका इस्तेमाल अगर आपको करना है तो उसके लिए आपको अरिथमेटिकल ऑपरेटर का यूज़ करना पड़ेगा, जैसे कि प्लस, माइनस, मल्टीप्लाई। ये स्टार जो दिख रहा है आपको, ये मल्टीप्लिकेशन का सिंबल है java में। ये है स्लैश जो कि डिवीजन का सिंबल है, और ये परसेंटेज का सिंबल आपको लग रहा होगा, लेकिन इसका इस्तेमाल करते हैं किसी भी दो नंबर को डिवाइड करने के बाद जो रिमाइंडर होता है उसे फाइंड करने के लिए इस परसेंटेज साइन का इस्तेमाल किया जाता है, जिसे हम लोग मॉड्यूलस कहते हैं java के टर्म में। इस परसेंटेज के साइन को हम लोग कहते हैं मॉड्यूलस, जिसका इस्तेमाल होता है रिमाइंडर फाइंड करने के लिए। फॉर एग्जाम्पल 11 और 4 को आप डिवाइड कर रहे हो तो आपका रिमाइंडर आएगा 3। रिमाइंडर मतलब होता है शेषफल। ऑलराइट, आगे देख लेते हैं नेक्स्ट हम लोगों को क्या था ऑपरेटर में। नेक्स्ट ऑपरेटर था हम लोगों का लॉजिकल ऑपरेटर। लॉजिकल बेसिकली क्या होता है कि हम लोग लॉजिक्स का इस्तेमाल करते हैं कि कोई सही है, दो, दो, दो कंडीशंस हमारे पास हैं, अगर दोनों कंडीशन सही होगा तो आपका रिजल्ट प्रिंट होगा। फॉर एग्जांपल के लिए अगर आप, अगर आपका एक नाम है और आप, आपका एक रोल नंबर है तो आप कह सकते हैं कि हम आपको कि आप एक स्टूडेंट हो। और अगर आपके पास सिंपल एक नाम है तो हम नहीं कह सकते हैं कि आप एक स्टूडेंट हो, आप एक कॉमन पीपल भी हो सकते हो, राइट। तो जब दोनों कंडीशन को होना जरूरी होता है तो उसके लिए हम लोग यूज करते हैं डबल एंड का। इसको डबल एम्परसेंड कहते हैं, लॉजिकल एंड कहा जाता है इसे। और ये जो पैरेलल का साइन दिखा जा रहा है इसे लॉजिकल और कहते हैं। और ये जो आपका उल्टा आई दिख रहा है दैट इज एक्सक्लेमेशन मार्क, इसे हम लोग लॉजिकल नॉट कहते हैं। लॉजिकल एंड, लॉजिकल और एंड लॉजिकल नॉट. तो तीनों का डिफरेंट डिफरेंट हमारे पास यूजेस हैं, हम देखेंगे इनके यूजेस के बारे में। अगला रिलेशनल ऑपरेटर। रिलेशनल ऑपरेटर के लिए हमारे पास है less than equal to, greater than equal to, double equal to and not equal to. अगर दो नंबर को हम चेक कर रहे हैं, दोनों के बीच में रिलेशन स्टैब्लिश करना चाहते हैं, सपोज मेरे पास एक नंबर है दो और एक नंबर है पांच, तो वो दो क्या पांच से छोटा है? ऑब्वियस सी बात है। क्या दो पांच के बराबर है? ऑब्वियसली नॉट. तो इसका मतलब कि यहां पर आपका जो लेस देन इक्वल टू है ये दोनों साथ साथ एग्जीक्यूट होगा, मतलब दो तो छोटा है लेकिन इक्वल नहीं है।
तो जब हमारे पास कोई ऐसा कंडीशन रहता है जहाँ पर लेस देन को भी चेक करना है और इक्वालिटी को भी चेक करना है, तो उस जगह पर हम लोग रिलेशनल ऑपरेटर के इस वाले फॉर्म का इस्तेमाल करते हैं। अगर किसी ऐसा कंडीशन को फेस कर रहे हो आप जहाँ पर ग्रेटर देन और इक्वल दोनों को फेस करना है, दोनों को चेक करना है, तो आपके लिए पास रिलेशनल ऑपरेटर का ग्रेटर देन इक्वल टू वाला ऑप्शन प्रेजेंट है। इस तरीके से अगर दो नंबर को इक्वल, जस्ट इक्वल चेक करना है तो उसके लिए हमारे पास डबल इक्वल का सिंबल है रिलेशनल ऑपरेटर का। और अगर आपको चेक करना है कि दो नंबर के बीच में एक इक्वल है और इक्वल नहीं भी है, इक्वल है कि इक्वल नहीं है, ये चेक करना है, तो उसके लिए नॉट इक्वल का साइन है। तो आपके पास बेसिकली ये चार ऑपरेटर्स के सिंबल्स दिख रहे हैं जो कि रिलेशनल ऑपरेटर को बिलोंग करता है। इनके एग्जाम्पल्स मैं अगले वीडियोस में दूंगा। और अगले हमारा लास्ट का जो टॉपिक है वो है डिलीमीटर्स। डिलीमीटर्स बेसिकली जितने भी हमारे पास स्पेशल कैरेक्टर्स प्रेजेंट हैं कीबोर्ड में, चाहे वो आप बात करिए ये ब्रैकेट का या ये ब्रैकेट का या ये ब्रैकेट का या ये bracket, question mark, slash, hyphen, ETC, जितने भी हमारे पास ईटीसी नहीं है, ईटीसी इसका हिस्सा नहीं है, ईटीसी हम लिखे हैं क्योंकि इसके बाद और भी बहुत सारे कैरेक्टर्स ऐसे हैं जो कि डिलीमीटर्स का हिस्सा है। जैसे कि आपका हो गया सेमीकोलन, कोलन, कोमा, ये सब भी क्या है, ये सब भी डिलीमीटर्स हैं। तो जितने भी स्पेशल कैरेक्टर्स प्रेजेंट हैं हमारे कीबोर्ड में उन्हें हम डिलीमीटर्स कह सकते हैं। तो आज के इस इंट्रोडक्टरी वीडियो में मैंने आपको इतना ही बताया कि java में कैरेक्टर्स का यूज़ क्यों करते हैं, उन कैरेक्टर्स के ग्रुप में कौन-कौन से मेंबर प्रेजेंट हैं और उन अलग-अलग मेंबर्स का एक इंट्रोडक्टरी डिस्क्रिप्शन मैंने आपको आज के इस वीडियो में दिया। मैं इन सारे टॉपिक्स पे डिटेल्स में study करवाऊंगा, आपको डेफिनेटली करवाऊंगा, लेकिन आने वाले वीडियोस में। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिए। अगर आप चैनल पर नए हो तो वो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। अगर आप पहले से हमारे साथ जुड़े हुए हैं तो डेफिनेटली आपसे अगले मुलाकात अपने अगर आप इस चैनल पर नए नहीं हो, आप पहले से हमारे साथ जुड़े हुए हो, तो अगले वीडियो में आपसे डेफिनेटली मुलाकात होगी। तो तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।